दिसंबर का महीना चल रहा है और अब कुछ ही दिनों के बाद साल 2023 खत्म हो जाएगा और नया साल आ जाएगा हमेशा की तरह ये साल भी बॉलिवूड इंडरस्ट्री के लिए कुछ अच्छी तो कुछ बुरी यादें छोड़ कर जा रहा है इसी तरह साल 2023 में कई फिल्में रिलेज हुई जिन्होंने लोगों को जम कर इंटरेंविंट का डोस दिया वहें बॉलिवूड की तमाम फिल्मों पर जम कर विवाद भी हुआ और पूरे साल चर्चा में बनी रही पठान आदे पुरुष दा केरला स्टोरी जैसे फिल्मों ने अच्छी कमाई तो की लेकिन कई मुद्दों को लेकर इन पर विवाद रहा तो आएए जानते हैं कि साल 2023 की सबसे विवादित फिल्म में कौन सी रही है और वो एक फिल्म कौन सी है जिसको मेकर्स ने सर्टिफिकर देने से साफ इंकार कर दिया था और इस लिस्ट में पहली फिल्म है पठान शाहरु खान की फिल्म पठान जन्वरी में थियेटर में रिलेइज होई थी इस फिल्म में दिपीका पादुकॉन की भगवा कलर की बिकनी पहनने पर जम कर विवाद हुआ था लेकन फिल्म ने जम कर कमाई की प्रभास की फिल्म आदी पुरुष को लेकर काफी विवाद हुआ था इस फिल्म के डालोग पर लोगों ने आपत्ती जताई थी ये फिल्म जून में सिनेमा घरों में रिलेज हुई थी अदा शर्मा के फिल्म दकेरलाई स्टोरी माई में रिलेज हुई थी इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जम कर कमाई की थी वहीं इस फिल्म को लेकर जम कर विवाद भी हुआ अक्षर कुमार के फिल्म OMG 2 अगस्त में रिलीज हुई थी और इसे लोगों ने काफी पसंद किया था इस फिल्म के कई सीन पर काफी विवाद हुआ था इस फिल्म को लेकर काफी विवाद हुआ यहां तक कि सेंसर बोर्ड ने इसे सर्टिफिकेट देने से साफ इंकार कर दिया था अजमेर 92 फिल्म अजमेर 92 जुलाई में थियेटर्स में दहाड लगाई थी इस फिल्म को बताया गया कि 1992 के रेप केस पर बेस्ट है इस फिल्म को लेकर काफी विवाद हुआ था सानी देवल और अमिशा पटेल की फिल्म गदर टू अगस्त में रिलीज हुई थी गुरु द्वारा में किस सीन को लेकर फिल्म पर काफी विवाद हुआ वरुन धवन और जानवी कपूर की फिल्म बवाल OTT प्लैटफार्म पर रिलीज हुई थी इस फिल्म में जानवी कपूर के एक डालोग ने जम कर विवाद पैडा कर दिया था एनिमल रन्बीर कपूर के फिल्म एक दिसंबर को रिलेज हुई थी और ये फिल्म अभी भी अच्छी कमाई कर रही है इस फिल्म को हिंसा और महिला विरोधी बताया गया और इसको लेकर के खूब कोंट्रोवोर्सी हुई थी Bollywood के लेटेस्ट न्यूस, गॉसिप, फिल्म रिव्यूस, सॉंग रिव्यूस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉल्यूद को And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई इन्फोरमेशन आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं